नमस्कार दोस्तों, IMPERIAL AGRO CLASSES के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको थंबनेल से पता लग ही गया होगा कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो किस बारे में है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं AGRICULTURE SUPERVISOR की कार्यशैली क्या होती है, वो क्या-क्या कार्य करता है, वो किस स्तर का कर्मचारी होता है और कौन-कौन से कार्य उसके द्वारा किए जाते हैं, इन सब के बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलते रहें। देखिए दोस्तों, कृषि पर्यवेक्षक जो होता है वो एक राज्य सरकार का कर्मचारी होता है और उसका कार्य होता है ग्राम पंचायत स्तर पर कार्य करना। ग्राम पंचायत स्तर पर वो क्या करता है, किसानों का सलाहकार होता है या किसानों को विभिन्न प्रकार के कार्य, अभी आगे आपको वीडियो में सुनने को मिलेगा या देखने को मिलेगा कि वो कौन-कौन से कार्य करता है। तो मुख्य रूप से जो कृषि पर्यवेक्षक होता है वो राज्य सरकार का कर्मचारी होता है और वो ग्राम पंचायत स्तर पर रहकर कार्य करता है। मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो कृषि पर्यवेक्षक जो होता है वो राज्य सरकार और किसानों के मध्य कड़ी का कार्य करता है। ये आप समझ सकते हैं क्योंकि राज्य सरकार के अंदर जितनी भी नई योजनाएँ आती हैं उन योजनाओं को किसानों तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है, कृषि पर्यवेक्षक करता है। या जितनी भी नई तकनीक आती है उस नई तकनीक को किसानों तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है, कृषि पर्यवेक्षक करता है। अब अपन डिस्कस करते हैं कि कृषि पर्यवेक्षक प्रत्यक्ष रूप से कौन-कौन से कार्य करता है। आइए अब अपन देखते हैं कि कृषि पर्यवेक्षक कौन-कौन से कार्य को करता है। देखिए, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि कृ-, कृषि पर्यवेक्षक जो होता है वो नई तकनीक को किसानों तक पहुंचाने का कार्य कृषि पर्यवेक्षक के द्वारा किया जाता है। फिर फसल संबंधी जितनी भी समस्याएँ होती हैं, जैसे फसल का बीज वितरण करना, खाद्य वितरण करना, उसके अलावा फसल में लगने वाले रोग और रोग के साथ-साथ उनके कीटों का समाधान करने का कार्य भी कौन करता है, कृषि पर्यवेक्षक करता है। इसके साथ-साथ अगर हम बात करें तो सरकार की जितनी भी नई योजनाएं आती हैं उन योजनाओं के बारे में किसानों को बताने का कार्य भी कृषि पर्यवेक्षक के द्वारा किया जाता है। इसके साथ-साथ ही कृषि पर्यवेक्षक जो होता है वो सब्सिडी दिलाने का कार्य भी करता है और विभिन्न प्रकार के जो लोन होते हैं या जो भूमिगत लोन होती हैं, जिनको लोन जो सरकार के द्वारा उप-, उपलब्ध करवाया जाता है, उन लोन को दिलाने का कार्य भी कृषि पर्यवेक्षक के द्वारा ही किया जाता है। अब आगे बात करें, इसी के साथ-साथ जो खाद उर्वरक होते हैं उनका वितरण कार्य, उनका वितरण करने का कार्य और किसानों की फसल संबंधी जितनी भी समस्याएँ होती हैं उन समस्याओं का समाधान करने के लिए कृषि पर्यवेक्षक ग्राम पंचायत स्तर पर मौजूद होता है और किसानों का सभी संबंधित कार्य करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कृषि पर्यवेक्षक के कार्य दिवस के बारे में। तो कार्य दिवस की अगर बात की जाए तो कृषि पर्यवेक्षक जो होता है वो सोमवार से शुक्रवार तक उसका जो होता है कार्य दिवस सप्ताह होता है, यानी कि सोमवार से शुक्रवार तक उसका कार्य दिवस होता है और शनिवार रविवार को उसका क्या होता है, अवकाश होता है। शनिवार रविवार अवकाश दिवस होता है। और गुरुवार के दिन वो क्या करता है, गुरुवार के दिन वो अपने ऑफिस पर रहकर किसानों से रूबरू होता है और किसानों की समस्याओं का समाधान करता है और बाकी जो दिन रहते हैं बाकी दिन वो फील्ड में रहता है और फील्ड पर खेत पर ही समस्याओं का समाधान करता है। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा कि कृषि पर्यवेक्षक किस स्तर का कर्मचारी होता है, उसके कार्य करने की प्रणाली क्या होती है और वो किस प्रकार से कार्य करता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको इस चैनल पर देखने को समय-समय पर मिलते रहेंगे। Thank you.